UP चुनाव में बात विकास से शुरू हुई थी, लेकिन मंदिर, मस्जिद, शमशान और कब्रिस्तान तक पहुंच चुकी है। इतना ही नहीं, जुबानी जंग में आगे निकलने की होड़ में गधे तक की एंट्री हो गई। गधे वाले बयान पर गदर मचा हुआ है। सवाल उठता है कि विकास के बजाय बेमतलब की बातें क्यों हो रही हैं। आज के एजेंडे में चर्चा इसी पर।
आप गंगा मैया को बहुत मानते हो, आप गंगा मैया के बेटा हो।
गुजरात की वाइल्ड एस सेंचुरी। महीनों हो गए इनको नहाए हुए, मगर दिखते हैं एकदम नीट एंड क्लीन।
हम तो इस सदी के बड़े महानायक से कहेंगे कि अब आप गुजरात के गधों का प्रचार मत करें।
उत्तर प्रदेश में चुनाव जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे सियासी तापमान गर्माता जा रहा है। नेता मर्यादा की लकीरें लांग रहे हैं। योगी आदित्यनाथ और ओवैसी जहां मंदिर, मस्जिद, शमशान और कब्रिस्तान की राजनीति कर रहे हैं, तो वहीं अखिलेश यादव ने अपनी रैली में गुजरात के गधे की बात कहकर नया विवाद खड़ा कर दिया। बीजेपी के नेता अखिलेश यादव पर चौतरफा अटैक कर रहे हैं। अब सवाल उठता है कि विकास, कानून व्यवस्था या फिर आम लोगों से जुड़े मुद्दे, इसे इतर बेमतलब की बातें क्यों कर रहे हैं? और इसी मुद्दे पर चर्चा के लिए हमारे साथ दो मेहमान हैं। लखनऊ से जुड़ रहे हैं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता मधु गुप्ता हैं, साथ ही यूपी बीजेपी प्रवक्ता मोहसिन रजा साहब हैं। आप दोनों लोगों का बहुत स्वागत है। हम आपके पास आएंगे, चर्चा की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट जरा देख लेते हैं।
मैं अभी परसों बाराबंकी में था। बाराबंकी में मुझे लोग मिले। लोगों ने कहा कि हम लोग बड़े परेशान हैं, बड़े अपमानित यहां पर महसूस करते हैं। मैंने कहा क्यों? उन्होंने कहा कि देवा शरीफ में 24 घंटे बिजली मिलती है, लेकिन महादेव के मंदिर में 4 घंटे भी बिजली नहीं मिलती है। ये भेदभाव क्या हर जगह हुआ कि नहीं हुआ?
हिंदुस्तान के वजीर आजम तकरीर कर रहे हैं और तकरीर के दौरान कहती हैं कि भेदभाव नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान के वजीर आजम जो कॉन्स्टिट्यूशन पर ओथ लिए, हल्फ लिए, कहती है तो दिवाली में बिजली आना चाहिए। हिंदुस्तान के वजीर आजम कहती है कि कब्रिस्तान अगर अच्छा हुआ तो शमशान भी अच्छा होना।
दोनों में से किसी नेता को परिचय की जरूरत नहीं है। दोनों अपनी अपनी पार्टी के फायर ब्रांड नेता हैं। अपनी सियासी जुबान के लिए दोनों ख्याति प्राप्त हैं। दोनों ही यूपी के सियासी समर में अपने अपने दल के लिए जोर आजमाइश कर रहे हैं और वो सब कुछ कर रहे हैं जिसके लिए इनकी पहचान है।
आपसे कहा जाता कि माइक मत बजाइए, डीजे मत बजाइए। मैं कहता हूं प्रशासन से कि आपने दुर्गा जी की पूजा करने वाले भक्तों को तो पूजा करने से रोका, भगवान शिव के कावड़ को ले जाने वाले भक्तों को तो आपने वहां पर उस समय रोका, लेकिन कभी मुहर्रम के जुलूस की उदंडता को भी रोकने का प्रयास किया?
ऐ मोदी सुनो, तुमको जिंदों की फिक्र नहीं है, जो आज जिंदगी गुजार रहे हैं तुमको उनकी फिक्र नहीं है, जो कब्रिस्तान में सीना तान कर सो रहे तो उनकी फिक्र मत करो। आज शमशान की बात करते हैं नरेंद्र मोदी, आपने 500,000 की नोट गायब करके इंसानों को कब्रिस्तान पहुंचाने का काम किया।
दरअसल 2 दिन पहले पीएम मोदी ने एक रैली के दौरान शमशान और कब्रिस्तान का जिक्र किया था, जिसके बाद तमाम दलों के नेता उन पर निशाना साध रहे हैं।
भाइयों बहनों, गांव में अगर कब्रिस्तान बनता है तो गांव में श्मशान भी बनना चाहिए। अगर रमजान में बिजली मिलती है तो दिवाली में भी बिजली मिलनी चाहिए। अगर होली पे बिजली मिलती है तो ईद पर भी बिजली मिलनी चाहिए। भेदभाव नहीं होना चाहिए। धर्म के आधार पर तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, जाति के आधार पर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ऊंच नीच के आधार पर बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
सवाल अब यहीं से उठता है कि विकास और कानून व्यवस्था पर शुरू हुई बात आखिर मंदिर, मस्जिद, कब्रिस्तान और शमशान तक कैसे पहुंच गई? U P के चुनाव में विकास के बजाय बेमतलब की बातें क्यों हो रही हैं? गरीबों और जरूरतमंदों के मुद्दे क्यों पीछे छूट गए हैं? दरअसल अब तक 3 चरणों के चुनाव U P में हो चुके हैं, लेकिन किसी के पक्ष में लहर नहीं दिख रही। लिहाजा अपने मुद्दों पर कंफ्यूज नेता अपने पुराने ढर्रे पर चल पड़े हैं।
ये दोनों आतंकवादी हैं, नरेंद्र मोदी और अमित शाह, दोनों आतंक पैदा कर रहे हैं लोकतंत्र में।
यानी हर दल के नेता मर्यादा की लकीर लांग रहे हैं, वोटों की गोलबंदी के लिए कड़वी जुबान बोल रहे हैं। तो सवाल है कि क्या वोट के लिए U P में सिर्फ ध्रुवीकरण होगा? विकास की बातें जुमले बनकर रह जाएंगी? Bureau report, India 24/7।
तो एक लंबे चौड़े वक्त में फैला हुआ ये उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव 7 चरणों में चुनाव हो रहा है। पहले 3 चरणों में हमने देखा कि लगातार वोटर घर से निकले, 60-70% तक वोटिंग हो गई। आखिर उसके बाद ऐसा क्या हुआ जिससे राजनीतिक दलों के नेताओं में ऐसी खलबली मची है कि इसके बाद चाहे वो विकास का मुद्दा हो, चाहे वो भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, वो सब काफूर हो गए हैं। हमारे साथ मधु गुप्ता जी हैं, मोहसिन नजर साहब हैं। मधु जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आखिर क्या वजह है कि तीन चरणों में ठीक ठाक वोटिंग हुई, बढ़ के वोटिंग हुई है पिछले विधानसभा चुनाव से, लेकिन विकास और भ्रष्टाचार की बातों से शुरू हुआ ये पूरा चुनावी कैंपेन अब बिल्कुल तिलांजलि दे चुका है उसे।
जी, आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि समाजवादी पार्टी हमेशा पॉजिटिव बोलती है, सकारात्मक बोलती है। हमारे मुख्यमंत्री के आप सब भाषण उठा के देख लीजिए, नेगेटिविटी उसमें कहीं नहीं है। लेकिन बड़ा निंदनीय है कि देश के प्रधानमंत्री का जो इतना बड़ा स्ट्रेचर है, चुनावी मंच से वो बात करते हैं, भड़काऊ भाषण देते हैं, जिससे कि वोट पोलराइजेशन हो। आप ये देखिए, ये उन्हें शायद उतना मालूम नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट को। मैं बताना चाहूँगी कि अगर कब्रिस्तान की बाउंड्री बनी है वो तो उसके साथ साथ शमशान घर भी बने हैं। 2014-15 में 100 करोड़ का बजट था और 755 बने थे। 15-16 का बजट 100 करोड़ था, 755 शमशान गृह बने थे और 16-17 का 127 करोड़ का बजट था, जिसमें से 521 बनने थे और 138 बन।
ठीक है, यानी आप एक बार फिर से आंकड़ों में बता रहे हैं कि कितना पैसा आया और किस तरीके से उसका इस्तेमाल हुआ। हमारे साथ इस समय हमारे चैनल के संपादक वासेंद्र मिश्र जी जुड़े हुए हैं। वासेंद्र जी, क्या वजह है कि असल मुद्दों से अब बातें निकल चुकी हैं इतर और कुछ और ही बात हो रही है इस चुनाव में?
देखिए शेखर, ये उत्तर प्रदेश की जनता का दुर्भाग्य है कि इस समय जितने भी राजनीतिक दल चुनाव मैदान में हैं, वे न तो अपनी सरकार की उपलब्धियों पर वोट मांग रहे हैं, न अपने गवर्नेंस और डेवलपमेंट के एजेंडा पर वोट मांग रहे हैं। मुझे लगता है कि उन लोगों को अपने पॉजिटिव इश्यूज पर वोट मांगने पर भरोसा नहीं है। उनको लगता है कि उत्तर प्रदेश की जनता उनके ऊपर भरोसा नहीं करेगी जब वे डेवलपमेंट की बात करेंगे, गुड गवर्नेंस की बात करेंगे, बेहतर लॉ एंड ऑर्डर की बात करेंगे, करप्शन फ्री गवर्नेंस की बात करेंगे। तो शायद यही कारण है कि एक बार फिर ये सभी प्रमुख राजनीतिक दल गैर जरूरी मुद्दों को उछाल के जनता को मिसलीड करना चाह रहे हैं और जनता को बहकावे में लाकर वोट पाना चाह रहे हैं। वो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो या बहुजन समाज पार्टी हो, ये तीनों राजनीतिक दल चुनाव घोषणा के पहले तक बड़े बड़े वायदे करते थे। कोई विजन डॉक्यूमेंट जारी कर रहा था, कोई मैनिफेस्टो जारी कर रहा था, लेकिन जब चुनाव धीरे धीरे रफ्तार पकड़ता गया और अब 2-3 फेज का मतदान हो चुका है, बाकी फेजेज में मतदान होने हैं। तो ये सभी राजनीतिक दल अपने जो चुनावी घोषणा पत्र है या जो विजन डॉक्यूमेंट है उससे अलग फिर एक बार ध्रुवीकरण करने में जुट गए हैं और सब के सब कहीं जातीय समीकरण, कहीं सांप्रदायिक समीकरण को बैठाने में लगे हैं। और उससे भी जब इनको लग रहा है कि फायदा नहीं होगा तो एक कदम आगे बढ़ के एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए अब शब्दों का प्रयोग करने लगे हैं। ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य है खासतौर से उत्तर प्रदेश की जनता के लिए कि वह जिन लोगों को अपना प्रतिनिधि चुनने जा रही है उनकी प्रतिबद्धता डेवलपमेंट, गवर्नेंस, भ्रष्टाचार विरोधी शासन के बजाय जाति और संप्रदाय और इसी तरह के छिछले मुद्दे हैं उनके प्रति है और उन्हीं मुद्दों को लेकर वो एक बार फिर सत्ता में पहुंचना चाह रहा है।
भासिन जी, एक बड़ी महत्वपूर्ण बात आपने कही है। 3 दशक से आप पत्रकारिता में हैं और न जाने कितने नेताओं को, सरकारों को, दलों को आपने आते और जाते देखा है उत्तर प्रदेश में। जो महत्वपूर्ण बात आपने कही कि राजनीतिक दलों को ऐसा लगता है कि असली मुद्दे उठाएंगे, करप्शन का, विकास का, क्राइम का, तो उस पर वो भरोसा नहीं करेगी। असल मुद्दों की बात करेंगे तो जनता उनको वोट नहीं देगी। तो ये उत्तर प्रदेश की जनता की नब्ज, पिछले 3 दशक का अनुभव चाहेंगे हम कि आप साझा करें कि आखिर इन दलों को क्यों लग रहा है ऐसा।
देखिए, जब से देश में मंडल और कमंडल की राजनीति की शुरुआत हुई तब से हम कह सकते हैं कि अम्ब्रेला पॉलिटिक्स या सबको साथ लेकर चलने की जो राजनीति थी उसका धीरे धीरे खात्मा हो गया और मंडल और कमंडल की जो फोर्सेज थी, जिसका नेतृत्व एक तरफ भारतीय जनता पार्टी कर रही थी और दूसरी तरफ मुलायम सिंह यादव, लालू यादव, नीतीश कुमार, मायावती सरीखे नेता कर रहे थे। इन लोगों ने पूरी तरह से देश और उत्तर प्रदेश की राजनीति को जाति और संप्रदाय में बांट के रख दिया और शायद यही कारण है कि हर बार चुनाव के पहले तो कहा जाता है कि इस बार उनकी पार्टी विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी, अपनी सरकार की उपलब्धियों के को लेकर जनता के बीच में जाएगी और जनादेश हासिल करने की कोशिश करेगी। लेकिन ज्यों ही चुनाव कैंपेन शुरू होता है और धीरे धीरे ज्यों ही तेजी पकड़ता है, ये सभी प्रमुख राजनीतिक पार्टियां एक बार फिर अपने पुराने टेस्टेड फार्मूले पर ही वापस चली जाती हैं। इस बारे में हमने कई बार इनके दलों के प्रमुख नेताओं से बात की, चाहे उमा भारती हो, राजनाथ सिंह हो, मुलायम सिंह हो, अखिलेश यादव हो या मायावती हो। ये सब लोग चुनाव के पहले तक तो इस बात के पक्षधर रहते हैं कि चुनाव पॉजिटिव इश्यूज पर लड़ा जाना चाहिए, चुनाव डेवलपमेंट और लॉ एंड ऑर्डर के इशू पर लड़ा जाना चाहिए। लेकिन जब चुनाव प्रचार शुरू होता है तो ये उन सभी मुद्दों की तिलांजलि दे देते हैं और इसी तरह के लुभावने नारों के दम पर, इसी तरह के जज्बाती मुद्दों को उछालकर वोट हथियाना चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर हम पॉजिटिव इश्यूज की बात करेंगे, पॉजिटिव मुद्दों की बात करेंगे तो उनके लिए मुश्किल होगा जनता को जवाब देना, क्योंकि जनता तो फिर हिसाब मांगेगी, जनता रिपोर्ट कार्ड लेके बैठेगी। इसलिए जनता को मिसलीड किया जाए और अपना राजनीतिक उल्लू सीधा किया जाए।
बहुत शुक्रिया वासेंद्र जी तफसील से इस मुद्दे को हमारे दर्शकों के सामने रखने के लिए। हमारे साथ मधु गुप्ता जी और मोहसिन रजा साहब हैं। मोहसिन रजा साहब, आप भारतीय जनता पार्टी का चुनाव 2014 में भी आपने जो लड़ा, विकास के मुद्दे की बात लगातार प्रधानमंत्री करते रहे। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि फिर ऐसा क्या हुआ कि अब उन चीजों को आपने किनारे कर दिया और बातें कुछ और ही होने लगी और जो बयानबाजी हो रही है सबकी तरफ से वो कतई सौहार्दपूर्ण तो नहीं कही जा सकती।
देखिए, इस तरह की बातें जो लोग कर रहे हैं बड़ी ही निंदनीय है और जनता उत्तर प्रदेश की जान चुकी है और इनकी हताशा, इनकी हार इससे झलक रही है। इसमें कुछ कहने की जरूरत नहीं है, इन सब बातों का जवाब देने की जरूरत नहीं है, जनता ही इसका जवाब देगी, क्योंकि जनता समझ जाती है कि जब आपके पास करने को कहने को कुछ नहीं होता है। आप विकास के मुद्दे पर आप बात कर रहे थे तो भारतीय जनता पार्टी विकास के मुद्दे पर आज भी है और विकास के मुद्दे पर ही हम चुनाव में 14 में भी जीत कर आए थे। और आपने चुनाव 2014 की बात की थी तो 2014 में हमने हिंदुस्तान के विकास की आधारशिला रखी। उससे पहले की सरकारों ने और उनके साथ अलायंस में समाजवादी पार्टी हो, बहुजन हो, इन्होंने क्या किया उत्तर प्रदेश के लिए यह जग जाहिर है, उत्तर प्रदेश की जनता जानती है। लेकिन आज अगर आप बात करें प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की, तो जो आज नीतियां उनकी लेकर हम उत्तर प्रदेश में चुनाव में जा रहे हैं, जो हम मैनिफेस्टो में लेकर जा रहे हैं, जिस तरह से हम युवाओं के लिए रोजगार की दिशा तय कर रहे हैं, जिस तरह से हम महिलाओं की सुरक्षा की बात कर रहे हैं।
रजा साहब, यही मैं कह रहा हूं कि अगर आप इतना पुख्ता थे अपनी बातों पर, अपने मैनिफेस्टो पर, अपने संकल्प पत्र पर, और 2014 में तो कोई शमशान कोई कब्रिस्तान आपने नहीं कहा था, अब क्या जरूरत आन पड़ी?
अब सुन लीजिए, नहीं, अब आपने बात छेड़ी तो सुनिए। हमने ये कहा कि ये जो भेदभाव जाति और समुदाय के नाम पर जिस तरह से अखिलेश सरकार करती चली आ रही है, ये बार बार प्रश्न उठ रहे हैं। कहीं बिजली के खंभे लग रहे हैं तो मुसलमान इलाकों में लगेंगे और दूसरे समुदाय में नहीं लगाए जाएंगे। अगर किसी में आप देखिए, अभी कई लोगों को अनुदान उत्तर प्रदेश सरकार ने दिया तो जाति और धर्म के नाम पर दिया।
हाँ
ये बात जग जाहिर है। अगर हमारे अध्यक्ष जी ने यह मुद्दा उठाया तो यह जनहित का मुद्दा है। ये आप बांटने की राजनीति मत करिए, आप देश को बांटने की राजनीति मत करिए।
ठीक है रजा साहब, समय कम बचा, मैं मधु जी से भी इसी का जवाब ले लेता हूं। ठीक है, रुक जाइए रजा साहब। मधु जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि सरकार जो चुनी वो उत्तर प्रदेश की जनता ने चुनी और मुख्यमंत्री या ये सरकार पूरी प्रदेश की थी, इनको कहने की नौबत ही क्यों आई, इनको मौका क्यों दिया गया या मिला आपकी सरकार के कामकाज पर सवाल उठाने का?
देखिए, क्योंकि आप जानते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कुछ बताने के लिए नहीं है, कोई डेवलपमेंट का काम या कोई अपनी चीज़ें पिछले 3 सालों में उन्होंने की हो बताने के लिए नहीं है। और जब उनको हताशा निराशा आगे नज़र आ रही है, हार की घंटी बज रही है, और तब भड़काऊ भाषण देना और वोट को पोलराइजेशन के अलावा इनके पास कुछ बचा नहीं है। नहीं तो वोट मत के टाइम पर जब लोगों को, जनता को वोट डालने जाना है, उस वक्त आप शमशान घर की बात कर रहे हो, आप कब्रिस्तान की बात कर रहे हैं। हमने जहां कब्रिस्तान की बाउंड्री बनाई है वहां शमशान घर भी बनाए हैं। ईद हो, दिवाली हो, होली हो, रमज़ान हो, सब पर 24 घंटे बिजली आई है। मैं आपको ये आंकड़े बताना चाहूँगी कि जुलाई 2016 में जब ईद थी उस वक्त 13,500 मेगावाट बिजली की सप्लाई हुई। <clears throat> ये डेटा मेरे नहीं है, समाजवादी पार्टी के नहीं है, ये UP पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड के डेटास हैं। और जुलाई के बाद जब अक्टूबर में धनतेरस, दीपावली, भैया दूज रहा, तब फिर बिजली के सप्लाई 15,400 मेगावाट रही, जबकि उन दिनों अक्टूबर के महीने में एयर कंडीशन नहीं चला।
चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया मधु जी आपका भी, रजत साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। ये वक्त ऐसा है कि ना आपके पास दलीलें कम रह जाएंगी और ना मधु जी के पास उनके जो तथ्य हैं सरकार के कामकाज के वो कम रह जाएंगे। मेरा डर एक ही है, और हम सबका जो भी लोग इस चुनाव को करीब से देख रहे हैं, डर एक ही है कि कहीं ऐसा ना हो कि मतदाता घर बैठ जाए। कतई मत बैठिएगा, अभी 4 चरण चुनाव बाकी है। आप जिस तरीके से भी इस चुनाव को देख रहे हो करीब से देखिए और समझिए, लेकिन मतदान का प्रतिशत गिरने मत दीजिएगा, क्योंकि लोकतंत्र में वो दिन जिस दिन आपको वोट डालना है वो एक तो बार बार आता नहीं, दूसरा अगर बार बार आने लगा तो हमारा और आपका टैक्स पेयर का ही पैसा बर्बाद होगा, और तीसरा अगर इतनी अस्थिरता रह गई तो फिर काहे का प्रदेश रह जाएगा, काहे का विकास रह जाएगा और काहे का फिर इस तरह की चर्चा रह जाएंगी।